हेलो दोस्तों, छोटे पर्दे का सबसे फेमस शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा धीरे धीरे ख़त्म होने के कगार पर है। इसका सबसे बड़ा वजह है इसमें काम करने वाले एक्टर्स। जी हाँ, चौदह सालों से चलता आ रहा ये कॉमेडी शो के कई एक्टर और एक्ट्रेस ने शो छोड़ दिया। पहले दयाबेन, फिर सोढ़ी, फिर अंजलि और अब तारक मेहता का किरदार निभाने वाले शैलेश लोढ़ा भी दूसरे शो की तरफ जा रहे हैं। शैलेश लोढ़ा अब वाह भाई वाह पोएट्री शो का होस्ट करेंगे। लोग ये शो देखना धीरे धीरे बंद कर रहे हैं। उनका कहना है शो अब पहले जैसा नहीं रहा। इसी बीच बड़ी खबर आई है कि बबीता जी का किरदार निभाने वाली Munmun Dutta भी इस शो को छोड़ने का सोच रही हैं। Munmun Dutta कहती हैं कि इस शो की वजह से उन्होंने कई बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस की है, लेकिन ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करना चाहती। आपको बता दें Munmun Dutta को BIG BOSS के लिए ऑफर आया है। इसकी कई वजहें हैं। सबसे पहले कि मुनमुन एक पॉपुलर टीवी शो का हिस्सा रही हैं। साथ ही अरमान कोहली का रिलेशनशिप भी काफ़ी Controversy में आया जब उन्होंने उन पर हरासमेंट का केस किया। अभी अरमान ड्रग्स केस में अंदर हैं। फिर मुनमुन एक Controversy में तब फंस गई जब उन्होंने एक पार्टिकुलर कम्युनिटी के लिए अपशब्द कहा, तब लोगों ने उन्हें जमकर ट्रोल किया। ये देखना दिलचस्प रहेगा कि मुनमुन शो में बनी रहती हैं या अपनी करियर के लिए BIG BOSS का हिस्सा बनती है। आगे की Controversy के लिए जुड़े रहिए Hot Controversy के साथ। लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।